नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए मैं कई अपडेट लेकर आया हूँ। UP triple S C P E T online form submit final submit करने की आज आखिरी तारीख। स्वास्थ्य विभाग में एएनएम, फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन अन्य पोस्ट के लिए UP triple S C PET online form final submit करने की आज आखिरी तारीख। आंगनबाड़ी भर्ती तिरपन हजार पद के लिए उत्तर प्रदेश के लगभग सभी जिलों में ऑनलाइन आवेदन शुरू, कहीं कहीं पर डेट भी खत्म हो चुकी है। तो दोस्तों वन बाय वन सभी अपडेट मैं क्लियर कर रहा हूं। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे सभी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों जो भी न्यूज़ रहती है रियल और ऑथेंटिक न्यूज़ रहती है। मैं अपने वीडियो के माध्यम से जो बता रहा हूँ, आप लोग बहुत ध्यान से अंत तक वीडियो देखेंगे तो ये सब तीनों अपडेट बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। तो दोस्तों वीडियो को हम शुरू कर रहे हैं। UP triple S C PET online form का फाइनल सबमिट करने का आज आखिरी तारीख है। यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के माध्यम से लगभग पचास हजार पद आने वाले हैं। पचास हजार जो पद आने वाले हैं वह सब पद के पहले आपका पीईटी एग्जाम होगा। वह पीईटी एग्जाम अगर आप देंगे तभी जो है आप अगले लेवल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये मैं आज आपको दिखा रहा हूँ Uttar Pradesh subordinate service selection commission, इसमें प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट 2021 का है और इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन जो शुरू हुआ था 25 मई 2021 को शुरू हुआ था और रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट 21 जून 2021 थी और फाइनल पेमेंट जो है सबमिट करने की डेट जो है 25 जून 2021 है। और अगर कोई त्रुटि फॉर्म में है तो वह फॉर्म करेक्शन करने के लिए 28 जून 2021 है। और दोस्तों साफ-साफ देख लीजिए आप लोग, बहुत से लोग हैं कह रहे हैं कि पेट का जो है डेट बढ़ेगा, अभी रजिस्ट्रेशन का डेट बढ़ेगा, क्योंकि सभी जो है जो वहाँ के चेयरमैन जी हैं यूपी ट्रिपल एस सी के, उनसे मुलाकात कर रहे हैं बच्चे। तो दोस्तों ऐसा नामुमकिन है कि डेट बढ़ेगा, अब डेट नहीं बढ़ेगा। जो लोग भाई बहनें रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं एएनएम के, फार्मासिस्ट के, लैब टेक्नीशियन के, बीएचडब्ल्यू के, जो भी फॉर्म अप्लाई करना चाह रहे हैं स्वास्थ्य विभाग में, ग्रुप सी की पोस्ट यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से ही आएगी। दोस्तों मैं बार-बार यही बता रहा हूं आप लोगों को, जो लोग फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं, फाइनल फीस सबमिट नहीं किए हैं, उनके लिए आज आखिरी मौका है। वो लोग जा कर के फाइनल सबमिट फॉर्म को कर दें। अगर फाइनल सबमिट फॉर्म नहीं करेंगे तो वह बाद में अगर एएनएम की जो 9012 पोस्ट आ रही है, फार्मासिस्ट की 4000 पोस्ट आ रही है, लैब टेक्नीशियन की पोस्ट आ रही है, बीएचडब्ल्यू की लगभग बीस बाईस हज़ार पोस्ट आ रही है, यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के माध्यम से वह सब फॉर्म नहीं भर पाएंगे अगर वह पीईटी का फॉर्म फाइनल नहीं सबमिट किए हैं। तो दोस्तों यह बहुत बड़ी अपडेट है। और इसके बाद मैं दूसरी अपडेट आप लोगों को बता रहा हूँ।
आंगनबाड़ी भर्ती तिरपन हजार पद के लिए उत्तर प्रदेश के लगभग सभी ज़िले में आवेदन शुरू हो गए हैं। लगभग लगभग उत्तर प्रदेश के जितने ज़िले हैं जहां पर सीटें हैं, जहां पर जो है अभी जिस ज़िले में ऑनलाइन आवेदन नहीं शुरू हुए थे वहां पर ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। मैं आप लोगों को अपने वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूं, जो भी भाई बहनें वंचित रह गए हैं, छूट गए हैं, नहीं जानकारी है, वह लोग बहुत ध्यान से देखेंगे। देखिए दोस्तों, बागपत, बलिया, बांदा, बाराबंकी, चंदौली, आप देखते जाइएगा दोस्तों, गाजीपुर, गोंडा, हमीरपुर, इसमें देखिए दोस्तों इस तरह की जो है वैकेंसियां हैं टोटल, साफ साफ इसमें दिया है। हमीरपुर, हापुड़, जौनपुर, इन सब जिलों से जितने लोग हैं फॉर्म को अप्लाई कर दें। कानपुर नगर, दोस्तों देखिए वन बाय वन अपडेट मैं दिखा रहा हूँ, बहुत धीरे धीरे दिखा रहा हूँ इसीलिए। ललितपुर, इन सब जिले से जो भी बहनें हैं वो लोग यह फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। केवल महिलाओं के लिए यह फॉर्म है, पुरुषों के लिए फॉर्म नहीं है। लखनऊ, महोबा, मुरादाबाद, प्रतापगढ़, रामपुर, संभल, सुल्तानपुर और वाराणसी, इतने ज़िले में ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। ग्रामीण क्षेत्र या शहरी क्षेत्र से जो भी बहनें हैं वो लोग फॉर्म डाल सकती हैं। उसमें सुपरवाइजर से लेके कार्यकर्त्री तक का है। देखिए दोस्तों, इसमें साफ साफ दिया है कब तक अप्लाई कर सकते हैं। देखिए इसमें दिया है ऑनलाइन आवेदन के लिए आंगनबाड़ी वर्कर, मिनी वर्कर के लिए देखिए साफ साफ टेंथ पास होना चाहिए। आंगनबाड़ी हेल्पर के लिए कक्षा पाँच पास होना चाहिए। और इसके साथ में जो भी होगा ये फॉर्म जो भरने के बाद जो है उनका मेरिट के आधार पर चयन होगा, परीक्षा नहीं है दोस्तों। यह बहुत सालों बाद ऐसी भर्ती आई है। तिरपन हज़ार पोस्ट पूरे उत्तर प्रदेश में आए हैं। जो लास्ट डेट है मैं आप लोग को बता रहा हूँ, प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ में पंद्रह जुलाई 2021 लास्ट डेट है। बनारस में 8 जुलाई लास्ट डेट है। बलिया में 5 जुलाई लास्ट डेट है। गोंडा में 6 जुलाई लास्ट डेट है। संभल में 7 जुलाई, महोबा में 4 जुलाई, हमीरपुर में 1 जुलाई, लखनऊ में 3 जुलाई, बाराबंकी में 2 जुलाई, चंदौली में 1 जुलाई, गाजीपुर में 1 जुलाई, बांदा में जो है 28 जून, मुरादाबाद में 28 जून, बागपत में 1 जुलाई, रामपुर में 30 जून, कानपुर नगर में 30 जून, सहारनपुर में 23 जून तक था और शामली में 11 जून तक था, बिजनौर में 12 जून तक। दोस्तों, यह लास्ट डेट मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। अभी इसमें से जो भी कुछ ज़िले बचे हैं, जैसे आजमगढ़ हुआ, देवरिया हुआ, गोरखपुर हुआ, गाजीपुर, ये सब जो है अभी छूटे हुए ज़िले हैं। इन ज़िलों में भी जल्द ही फॉर्म अप्लाई करने के लिए आदेश आ गया है। जल्द ही जो है आप लोगों को वेबसाइट पर आईसीडीएस की वेबसाइट, जो आंगनबाड़ी की वेबसाइट है, उस पर देखने को मिल जाएगा। जो ज़िले छूटे हैं और जो ज़िलों में आवेदन हो चुके हैं, वो लोग अपना तैयारी शुरू करें, जो भी डॉक्यूमेंट लगने हैं। और कुछ ज़िले ऐसे हैं अभी वहाँ पे ऑनलाइन आवेदन नहीं शुरू हुआ, तो वो भी जल्द ही आदेश आ जाएगा। और इसके साथ दोस्तों मैं बता रहा हूँ आप लोग को, यह आंगनबाड़ी की बहुत बड़ी भर्ती, तिरपन हज़ार पद हो रही है, बहुत बड़ी भर्ती है, लगभग ग्यारह बारह साल के बाद इतनी बड़ी भर्ती आ रही है। तो दोस्तों, और स्वास्थ्य विभाग में एएनएम, फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन के जो भी पोस्ट आ रहे हैं, पेट अगर आपका ऑनलाइन फॉर्म सबमिट नहीं हुआ तो वो सबमिट कर दें। आज आप लोग के लिए आखिरी मौका है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। जैसे ही अगली अपडेट कोई निकल कर आती है, मैं अपने वीडियो के माध्यम से, चैनल के माध्यम से आप तक जरूर पहुंचाऊंगा। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे सभी लेटेस्ट वीडियो आपको मिले। धन्यवाद।